सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज की हिंदी की क्लास में आप सबका स्वागत है। बच्चों, आज हम पढ़ना और पहचानना सीखेंगे स्वर अ से अह, व्यंजन क से ज्ञ को हमारी हिंदी की पुस्तक आओ पढ़े स्वर और व्यंजन के द्वारा। इसके साथ ही बच्चों, हम पेज नंबर 67 पर दिए गए दो अक्षर के शब्दों को भी पढ़ना सीखेंगे। बच्चों, आज हम लिखने का अभ्यास करेंगे व्यंजन क से म को हमारी हिंदी की नोटबुक में। और इसके साथ ही मैं आज आपको एक नई कविता सिखाने वाली हूँ जिसका नाम है तोताराम। तो बच्चों, चलो हमारी हिंदी की क्लास शुरू करते हैं। बच्चों, अब बारी है हमारी हिंदी की रीडिंग करने की। तो आप अपनी हिंदी आओ पढ़ें स्वर और व्यंजन वाली बुक लेकर आओ। बच्चों, आप पेज नंबर थ्री ओपन करो। अब देखो, पढ़ो और जानो स्वर और व्यंजन। ये क्या है? अ। तो सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं स्वर। अ, आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा उ, बड़ा उ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग और अह। तो ये है स्वर अ से लेके अह तक। हमने ये पढ़ना सीख लिया, पहचानना भी सीख लिया। अब हम व्यंजन पे आते हैं। व्यंजन का पहला अक्षर क, ख, ग, घ, अंग। दूसरी लाइन का पहला अक्षर च, छ, ज, झ, इया। बच्चों, इन्हें पहचानना बहुत जरूरी है। अब है ट, ठ, ड, ढ, अड़। अब आता है त, थ, द, ध और न। इसके बाद है प, फ, ब, भ और म। अब बारी है य की। ये है य, र, ल और व। अब है श, श, स और ह। लास्ट लाइन है श, त्र और ज्ञ की। इस तरह से बच्चों अब आपको व्यंजन भी पहचानने हैं, ठीक है, क से लेके ज्ञ तक। तो इसका बार बार पढ़ने का अभ्यास करना है। बच्चों, आप पेज नंबर 67 ओपन करो, ठीक है। अब इस पेज पे जो दो अक्षर के शब्द दिए हैं उसको हम पढ़ना सीखेंगे। देखो आप पहली लाइन, क प कप, ज प जप, त प तप, द म दम, फ ट फट, क ब कब, ज ब जब, त ब तब और च ल चल। तो ये देखो आप दो अक्षर के शब्दों को आप कैसे पढ़ना सीखोगे जब आप इन अक्षरों को पहचानोगे। समझ में आया? इसीलिए मैं आपको बार बार कह रही हूँ उनको पहचानना बहुत जरूरी है। अब हम दूसरी लाइन पे आते हैं, क और म, क म कम, इसको ऐसे पढ़ेंगे। म त मत, आ म आम, व न वन, र ख रख, क र कर, ड र डर, क ल कल और ज ल जल। इस तरह से दूसरी लाइन पढ़नी है। अब देखो ये है ग प गप, अब हम तीसरी लाइन पे आते हैं। छ म छम, प ट पट, प थ पथ, फ न फन, क ट कट, द ब दब, ट ब टब, फ ल फल और त ल तल। तो इस तरह से हमने तीसरी लाइन भी पढ़ ली। अब चौथी लाइन का पहला अक्षर है छ म छम। तो देखो आप दो बार छ म छम हो गया। छ म छम, छ म छम, छम छम। ब म बम, थ म थम, म न मन, र ट रट, घ र घर, प र पर, क ल कल और द ल दल। इस तरह से बच्चों आपको ये पेज नंबर 67 पे दिए गए दो अक्षर के शब्दों को पढ़ना सीखना है। बच्चों आज हम क से म लिखेंगे। व्यंजन क से म जो अब तक आपने लिखना सीखा है उसको नोटबुक में लिखेंगे। तो एक नए पेज पे आते हैं और देखो फ़र्स्ट लाइन में आपको इंस्ट्रक्शन लिखना है क डैश म, ऐसे क से म तक लिखना है। सबसे पहले आज की डेट लिखेंगे। आज है twenty six November two thousand twenty one, इस तरह से मार्जिन लाइन में। अब देखो हम लिखना शुरू करते हैं। क, क के बाद आता है ख, ख के बाद है ग, फिर लिखेंगे घ और फिर अंग। अब ये दूसरी लाइन है, यहाँ पे क्या लिखेंगे? च, छ, ज, झ और इया। देखो व्यंजन की दूसरी लाइन खत्म हो गई। अब है ट, ठ, ड, ढ, अड़। अब है त, थ, द, ध, न। अब आएगा प, प के बाद है फ, फ के बाद है ब, भ और फिर म। तो देखो आपने एक बार हमने क से म लिखा, अब एक लाइन छोड़ देंगे, ये वन लाइन जो है पीछे की छोड़ के हम फिर से एक बार लिख लेंगे। क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, इ, ट, ठ, ड, ढ, अड़, त, थ, द, ध, न। अब है प, फ, ब, भ और म। इस तरह से दो बार आपको इस पेज में क से म लिखना है और इसकी पिक्चर मुझे भेजनी है। बच्चों, आज हम एक नई कविता सीखने वाले हैं तो आप जल्दी से अपनी बाल गीतांजलि पुस्तक लेके आइए। तो बच्चों, पेज नंबर थर्टीन ओपन करो। इस नई कविता का जो मैं आपको सिखाने जा रही हूँ, उसका नाम है तोता राम। तो आप पिक्चर में देखो कौन है ये। ये एक सुंदर सा हरे रंग का तोता है और ये तोता क्या करता है, देखो इस कविता में बताया गया है। तोता बोले गंगा राम, करता सबको रोज प्रणाम, अच्छे बोल सिखाता है, सबके मन को भाता है। बच्चों, तोते जो होते हैं वो हमारी आवाज की नकल करना जानते हैं, लेकिन ये तोता जो है ये तो बहुत ही अच्छा तोता है। ये क्या बोलता है, सुबह सुबह सबको गंगाराम बोलता है और सबको रोज प्रणाम करता है, जिसको भी देखता है उसको प्रणाम करता है और सबको अच्छी अच्छी बातें सिखाता है। और चूंकि ये इतना अच्छा है तो सब लोग इसको बहुत प्यार करते हैं, सबके मन को ये बहुत भाता है, मतलब ये सबको बहुत अच्छा लगता है। तो हम फिर से इस कविता को बोलते हैं। कविता का नाम है तोता राम। तोता बोले गंगा राम, करता सबको रोज प्रणाम, अच्छे बोल सिखाता है, सबके मन को भाता है। मुझे आशा है आपको ये कविता समझ में आ गई होगी। अब मैं आपको एक्शन के द्वारा ये कविता दिखाती हूँ कि आपको कैसे करनी है।
बच्चों, जो मैं नई कविता आज आपको सिखाने जा रही हूँ उसका नाम है तोता राम। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको एक बार सुनना है मैं कैसे ये कविता बोल रही हूँ, फिर आपको एक बार फिर से प्रैक्टिस करनी है मेरे साथ। सुप्रभात। मेरी कविता का शीर्षक है तोता राम। तोता बोले गंगा राम, करता सबको रोज प्रणाम, अच्छे बोल सिखाता है, सबके मन को भाता है। एक बार फिर से बोलते हैं। तोता बोले गंगा राम, करता सबको रोज प्रणाम, अच्छे बोल सिखाता है, सबके मन को भाता है। धन्यवाद। इस तरह से बच्चों आपको एक्शन के द्वारा इस कविता को याद करना है और इसका वीडियो बनाकर मुझे भेजना है। मैं आपसे आपकी अगली क्लास में मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय।